दोस्तों आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आज की वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए, क्योंकि दोस्तों आज मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है अभी कोविड नाइन्टीन के चलते हर देश की इकोनॉमी पूरी गिरती जा रही है। तो दोस्तों जाहिर सी बात है जितनी भी जितनी भी कंट्री, गल्फ़ कंट्री वगैरह सभी की इकोनॉमी गिर रही है। इंडिया इतना बड़ा देश होते हुए दोस्तों इनका इकोनॉमी इतना ज़्यादा गिर गया है, स्थिति इतनी ख़राब हो गई कि दोस्तों बहुत सारे लोग बहुत ही जल्दी बेरोज़गार होने वाले हैं। जितनी लोगों की नौकरियाँ थी सभी की नौकरियाँ जाने वाली है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जितने लोग जो गल्फ़ कंट्री में जितने इंडियन वर्कर काम कर रहे हैं उन लोगों का क्या होगा। तो दोस्तों आपको आपको जैसा कि पता है पूरे एशिया में सारे गल्फ़ कंट्री को मिलाकर टोटल अढ़ाई लाख लोग वर्कर मजदूर गल्फ़ कंट्रियों में काम करते हैं। आपको बता दूं दोस्तों इंडिया के सिर्फ एक करोड़ लोग पूरे गल्फ़ में काम करते हैं। दोस्तों आपको जैसा कि पता होगा यदि आप ओमान में रह रहे हैं तो दोस्तों ओमान गवर्नमेंट ने ये क्लियर कह दिया है कि जितने भी बाहर के वर्कर काम करने वाले हैं सभी को वर्कर को निकाला जाए। दोस्तों आपको बता दूं ओमान की इकोनॉमी इतनी ज़्यादा गिर गई है कि दोस्तों वहाँ पे वहाँ पे जो लोकल लोग वहाँ पे ओमान के रहने वाले हैं उन लोगों को काम नहीं मिल पा रहा है। तो दोस्तों एक ओमान के गवर्नमेंट ने ये क्लियर कह दिया है कि जितने भी बाहर के लोग रहने वाले हैं सभी को दो हज़ार इक्कीस तक सभी को यहाँ से निकाला जाए। दोस्तों बता दूं ओमान में कुल जनसंख्या वहाँ पे छियालीस लाख है। तो मान के चले दोस्तों जितने मुंबई की पॉपुलेशन है उन, उन उतनी पॉपुलेशन वहाँ ओमान की जनसंख्या मतलब देश उस देश के बराबर है। तो दोस्तों वहाँ पे सत्रह परसेंट इंडियन मजदूर वहाँ पे काम करते हैं। तो सभी को दोस्तों सभी को वहाँ पे निकालने का आदेश दे दिया गया है। मतलब दो हज़ार इक्कीस आते आते दुनिया में जितने लोग भी वहाँ पे काम कर रहे हैं, जो बाहर से आए हुए वर्कर मजदूर लेबर वगैरह है, सभी को निकालने का आदेश दे दिया गया है। दोस्तों उसकी वजह एक ही है कि वहाँ की इकोनॉमी बहुत ही ज़्यादा गिर गई है, जिनके कारण वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो रहा है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है अब गल्फ़ कंट्री जो भी हम लोग काम करने जाते हैं तो हम लोगों को सभी को मालूम होता है गल्फ़ कंट्री की जितनी भी इकोनॉमी है, ये जो भी इनकम है वो इनकम आता है तेल के वजह से। पर दोस्तों जब पूरी दुनिया में पूरा लॉकडाउन चल रहा है, पूरा दुनिया में कोई गाड़ियाँ ही नहीं चल रही है, तो फिर तेल का खपत कहाँ से होगा, वो तेल कहाँ बेचेगा। दोस्तों आपको बता दूँ पूरी पूरी दुनिया में भी तेल पानी से ज़्यादा सस्ता वहाँ बेचा जा रहा है। तो दोस्तों आपके लिए काफ़ी ये बुरी खबर है, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे लोग वहाँ पे बाहर में काम करते हैं, जैसे दुबई दुबई वगैरह, सऊदी वगैरह, मतलब बहुत सारे गल्फ़ कंट्री में बहुत सारे इंडियन वर्कर लोग काम कर रहे हैं। आपको बता दूं दोस्तों दुबई के गवर्नमेंट ने भी ऐलान कर दिया है कि धीरे धीरे यहाँ से जितने भी वर्कर हैं सभी को वहाँ पे निकाला जाएगा। दोस्तों कुवैत का आपको बता दूँ तो कुवैत में जितने भी इलीगल लोग वहाँ पे काम कर रहे थे, कुवैत में वहाँ पे इलीगल तरीके से वहाँ पे रहने वाले करीब करीब एक लाख साठ हज़ार लोग वहाँ पे काम करते हैं, सभी को वहाँ से निकालने का आदेश दिया दे दिया गया है। जितने भी वहाँ पे सब धीरे धीरे सभी को निकाला जा रहा है, जो नहीं जा रहे उन सभी को अरेस्ट किया जा रहा है और सबको ढूंढ के उनके उनको अपने मुल्क डिपोर्ट कर दिया जा रहा है।
तो दोस्तों आपको ये बता दूँ।
साथियों, अब हम बात करते हैं इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान किन्हें होने वाला है। तो दोस्तों आपको बता दूं, सबसे ज़्यादा नुकसान उन्हें होगा जो भी हाल फिलहाल में अभी जो गल्फ कंट्री काम करने गए थे, जो वर्कर लेबर जो लाखों रुपए लगा के एजेंसी को पैसा दे के जो लाखों रुपए लगा के वहाँ पे काम करने गए थे, उनको सबसे ज़्यादा नुकसान होने वाला है, क्योंकि उनको सबसे पहले उन्हीं को भेजा जाएगा। जो पुराने वर्कर उन्हें थोड़ा लेट से भेजा जाएगा, जो नए वर्कर वहाँ पे नए वीज़ा के साथ गए उन्हें बहुत ही जल्दी उन्हें अपने मुल्क डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये काफ़ी बुरी खबर है, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर जितने भी वर्कर है सभी के साथ ये प्रॉब्लम होने वाला है। तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का मकसद ये था कि दोस्तों आपको ये सब जानकारी मिल सके। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी हमें Comment करके जरूर बताएं।